नमस्कार प्रिय साथियों आज की वीडियो में मैं आपको 16 से 23 नवंबर 2022 मिथुन राशी वालों का राशी फल बताऊंगा इस सप्ता में होने वाले छोटे बड़े मुमेंट किस प्रकार आपको सावधानिया बरतनी है कौन-कौन सी तारीकों में आपको सावधानिया बरतनी है यही हमारा आज का विशे रहेगा लेकिन इसे पहले मैं विशे को आगे बढ़ा हूँ मैं आपको बता दू जोतिस के दौरा अपनी समस्त प्रकार की समश्चाओं के समधान के लिए और राशी रतन खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नमबर मेरा वोटसप नमबर आप इस स्क्रिन पर देख रहे हैं तो चलिए मैं आपको बॉर्ड पर आपके पूरे सप्ता का रासी फल तारिक से तारिक तक समझाता हूँ तो व्यर्त की भागदोड 16, 17 और 18 तारिक में कुछ ऐसे कारिये जिनमें आपका कुछ लाब भी नहीं है उनमें आपका भागदोड का एक संयोग बनेगा साथियो संतान पक्स की और से भी हलकी फुलकी कोई नेगेटिव बाते आपको देखने को मिल सकती हैं 16, 17 और 18 नवंबर को आपकी राशी के स्वामी च्छटे भाव में बुद्ध जो है च्छटे भाव में सूरिय के साथ होने से हेल्थ प्रोब्लम आपको यहां पर कहीं ने कहीं देखने को मिलेगी जिन लोगों को पहले से ही बलड इन्फेक्शन है किसी भी प्रकार की खून में समश्चा है आपको या वीपी हाई वीपी लोग की समश्चा है तो उन लोगों के लिए यह सफ्तहा बहुत बढ़िया नहीं रहने वाला है अब कुछ पोजिटिव आपको मैं बताता हूँ अश्टमी स्थान में सनी लगातार यहां पर बने हुए हैं तो गुफ्त धन की प्राप्ति का योग बना रहेगा जिन लोगों को अचानक से धन प्राप्त करने का एक तरह से से योग बनता है इसका खाज़ द्यान रखें चास बात यह है कि बारवे मंगल होने से आपको लंबी आत्राओं में कहीं ने कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा जो दूरस्त यात्राओं हैं उनमें सावधानी बरतें 21, 22 और 23 तारिक में कहीं ने कहीं मानसिक चिंता आपको घेरे रहेंगी और परिवार में या किस ओमन में शिवायका ज्यादा से ज्यादा जाप करें और साती सात में अनावशक क्रोध, अनावशक तनाव, उत्तेजना से आपको बचना है तो यह था आपका इस सब्तहा का राशीफन, सभी राश्यों का राशीफन देखने के लिए, गोचर अपटेट के लिए, सटीक प्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करें